सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
फ्रेंड्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर फोर डिस्कस करें बच्चों। क्लास सेवन्थ की वर्कशीट है, विषय सामाजिक विज्ञान है, अट्ठाईस सितंबर 2021 की वर्कशीट है। स्रोत आधारित प्रश्न, नीचे दिए गए स्रोत को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न संख्या एक से चार के सही उत्तर वाले विकल्प को गोले को पेंसिल से काला कीजिए। तो आप प्रतिदिन जिस तापमान का अनुभव करते हैं वह वायुमंडल का तापमान होता है। वायु में मौजूद ताप एवं शीतलता के परिमाण को तापमान कहते हैं। इसे तापमान की सहायता से मापते हैं। तापमान केवल दिन और रात में नहीं बदलता, बल्कि ऋतुओं के अनुसार भी बदलता है। क्योंकि बच्चों आपको पता होगा कि गर्मियों में तापमान अधिक हो जाता है और सर्दियों में कम। तो यहाँ बताया हुआ भी है, शीत ऋतु की अपेक्षा ग्रीष्म ऋतु ज़्यादा गर्म होती है। आतपन एक महत्वपूर्ण कारक है जो तापमान के वितरण को प्रभावित करता है। अब आतपन क्या होता है? सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोक लेती है, आतपन कहलाती है। आतपन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, मतलब भूमध्य रेखा पर अधिक होता है आतपन, ये पृथ्वी है, यहाँ पर अधिक होगा और जैसे जैसे इधर जाएंगे, यहाँ से ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, यहाँ पर और इन ध्रुवों पर कम होगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं। इसलिए तापमान उसी प्रकार घटता है, इसी कारण से ध्रुव बर्फ से ढके हुए हैं। यदि पृथ्वी का तापमान अत्यधिक बढ़ जाता है तो इतनी गर्म हो जाएगी कि यहाँ कुछ फसलें नहीं उग सकेंगी। गांव की अपेक्षा नगरों का तापमान अधिक होता है क्योंकि शहरों में जनसंख्या अधिक होती है। वाहनों, फैक्ट्रियों एवं अन्य क्रियाकलापों में ईंधन की खपत अधिक होती है। अब प्रश्न देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन है, सूर्य से आने वाली वह ऊर्जा जिसे पृथ्वी रोकती है क्या कहलाती है? तो वो आतपन कहलाती है। इस पर निशान लगा लेना, ठीक है, इस पर सर्कल कर लेना। नेक्स्ट है, गांव की अपेक्षा नगरों का तापमान अधिक होने के क्या कारण नहीं है? अधिक जनसंख्या है, अधिक वाहन, अधिक वृक्ष या अधिक फैक्ट्रियां। अधिक वृक्ष कारण नहीं है, यहाँ पर शहरों में अधिक वृक्ष नहीं होते हैं। आप देखिए प्रश्न नंबर तीन, आतपन की मात्रा भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर घटती है, बढ़ती है, समान रहती है, तो घटती है। ठीक है, नेक्स्ट है, वायु में मौजूद ताप एवं शीतलता के परिमाण को कहते हैं, क्या कहते हैं बच्चों? तापमान कहते हैं। इस पर निशान लगा लेना। अब निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर दीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव है, लोकतंत्र के सम्मुख कोई दो मुख्य चुनौतियां बताइए। तो आप लिखेंगे जनसंख्या वृद्धि, सांप्रदायिकता। ठीक है, प्रश्न नंबर छः है, वायुमंडल का अधिकतर भाग किन दो गैसों से बना है? तो आप लिखेंगे नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। प्रश्न नंबर सात है, वायुदाब क्या है? तो आप आंसर लिखेंगे पृथ्वी की सतह पर वायु के भार द्वारा लगाया गया भार, ये गलत लिख गया है, तो आप यहाँ लिखेंगे लगाया गया भार और फिर लिखेंगे वायुदाब।
कहा जाता है। ठीक है, बस इतना लिख देंगे। वायुदाब क्या है ये लिख देंगे। अब प्रश्न नंबर आठ है, वायुमंडल का संतुलन बनाए के, बनाए रखने के लिए वृक्ष किस प्रकार उपयोगी हैं? तो ये आठवें का आंसर है। यहाँ पर वृक्ष मनुष्य द्वारा छोड़ी हुई कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं, जबकि मनुष्य वृक्षों द्वारा छोड़ी जाने वाली ऑक्सीजन ग्रहण करते हैं। इस प्रकार वायुमंडल का संतुलन बना रहता है। प्रश्न नंबर नौ है बच्चों, मौसम जलवायु से किस प्रकार भिन्न है? तो इसका आंसर हम क्या लिखेंगे? इसका आंसर हम लिखेंगे, देखिए इसका आंसर देखते हैं हम। इसका आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, मौसम जलवायु से किस प्रकार भिन्न है? क्वेश्चन नंबर नाइन है ये। इसका आंसर लिखा हुआ है, मौसम वायुमंडल की प्रत्येक घंटे का दिन प्रतिदिन की स्थिति है, जबकि जलवायु दीर्घकाल में किसी स्थान की औसत दशा होती है। अब प्रश्न नंबर दस, पवन क्या है और इसके विभिन्न प्रकारों का उल्लेख कीजिए। तो इसका आंसर क्या है? देखिए, उच्च दाब क्षेत्र से निम्न दाब क्षेत्र की ओर वायु की गति को पवन कहते हैं। तीन प्रकार की होती है, स्थानीय पवनें, व्यापारिक पवनें और पूर्वी पवनें। पश्चिमी और पूर्वी पवनें और स्थायी पवनें हैं। ये देखो, यहाँ से आप तीसरा लिखना ये, ठीक है, ऐसा पॉइंट डाल सकते हैं। ये पूर्वी और पश्चिमी पवनें, ये पहला हो गया व्यापारिक, ये दूसरा स्थायी पवनें, ये तीसरा। ठीक है, पॉइंट में भी लिख सकते हैं, कोमा डालकर भी लिख सकते हैं। अब ये तो स्थानीय पवनों के पॉइंट हो गए। नेक्स्ट है मौसमी पवन, ये अपने विभिन्न ऋतु में अपनी दिशा बदलती है। स्थानीय पवन जो होती हैं, ये पवन किसी छोटे क्षेत्र में वर्षा या दिन की विशेष समय में चलती हैं। तो आपकी वर्कशीट कंप्लीट हो गई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.